दोस्तों, the master Prakash classes में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। ये आपको, आपका ये प्रैक्टिस सेट छः है, उसके आगे आपका पाँच हो चुका है। अगला वीडियो देखने के लिए आप लोग डिस्क्रिप्शन लिंक में जाइएगा, वहाँ आपका क्रम से वीडियो लगी हुई है, आप देख लीजिएगा, क्योंकि बेहतरीन रिजल्ट के लिए प्रैक्टिस सेट लगाना अनिवार्य होता है। आप लोग के लिए बता दे रहे हैं, तो ज़बरदस्त पसंद किए आप लोग ये जो प्रैक्टिस सेट था संस्कृत का। और आप लोग जो टॉपिक आपको कठिन लगे कि ये चीज़ें मैडम जी हमको थ्योरी में पढ़ा दीजिए, वो आपको थ्योरी में पढ़ा दिया जाएगा। तो भैया इसी प्रकार आप लोग the master Prakash चैनल के साथ बने रहिए और जुड़े रहिए ईमानदारी के साथ। तो देखते हैं बिना समय गंवाए भैया आज का पहला क्वेश्चन, संधि होती है तो बताएंगे दो वर्णों के मेल से बनती है संधि, कि दो शब्दों के मेल से बनती है, दो पदों के मेल से बनती है, कि डी आपका सभी से बनती है। तो यह एक बात याद रखना, सी ऑप्शन इसका जो दो पदों से मेल से है ये समास बनता है। क्या बनता है भैया? समास बनता है। और दो शब्दों के मेल से भी आपका समास ही बनता है। तो ऑप्शन इसमें ए सही हो जाएगा कि संधि दो वर्णों का मेल होता है। अगला क्वेश्चन नंबर देखेंगे, क्वेश्चन नंबर दो, लाकृति शब्द में संधि है, बताना गुण संधि है कि यण संधि है कि दीर्घ संधि है कि वृद्धि संधि है। बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है ये, इसका एक ही वो उदाहरण यह है ला धन आकृति। नोट करते चलिएगा, ला धन आकृति तो क्या हो जाएगा? लाकृति। ला धन आकृति तो कौन सा हो जाएगा बताएंगे आप लोग। सॉरी ला नहीं होगा यहाँ, लृधन आकृति होगा। क्या होगा? लृधन आकृति होगा, लृधन आकृति। तो यहाँ क्या हो जाएगा? लाकृति हो जाएगा। तो कौन सा विकल्प आपका सही हो जाएगा बताएंगे आप लोग। क्वेश्चन नंबर दो का कौन सा सही हो जाएगा? बी सही हो जाएगा, यण हो जाएगा, री को रा हो जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर तीन, निम्न में से कौन सा उपसर्ग है? बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है, उपसर्ग है बताना है। तो देखिएगा भैया, पठ क्या है आपका? धातु है। गम क्या है? धातु है। चल क्या है? धातु है। लेकिन निस क्या है? ये आपका उपसर्ग है। अब इससे से जुड़ा हुआ क्वेश्चन देखिएगा, पूछा जाता है कि संस्कृत में उपसर्गों की संख्या कितनी होती है? तो कितनी होती है भैया? बाईस होती है। कितनी होती है? बाईस होती है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर चार, आगम होता है किसमें? शत्रुवत होता है कि मित्रवत होता है कि ए बी दोनों होता है? डी ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। याद रख लीजिएगा क्या शब्द लिखा आगम, ये पूछा जाता है, आगम पूछा जाता है और आदेश पूछा जाता है।
तो इस बार आगम पूछा गया, हो सकता है अगली बार आदेश पूछ लिया जाए। तो आगम में माँ है पीछे और आदेश में सा है पीछे, तो माँ से मित्र याद कर लो, आगम को मित्रवत व्यवहार कहते हैं और आदेश में शत्रुवत होता है। तो नोट कर लीजिएगा आप लोग, चार का कौन सा विकल्प सही हो जाएगा, बी, क्योंकि आगम मित्रवत होता है और आदेश क्या होता है भैया, शत्रुवत होता है। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा ये आगम और आदेश क्या है भैया, तो ये देखिए किसी के स्थान पर आदेश होना तो वो आपका शत्रुवत है, क्योंकि उसको हटाएगा। जैसे ई के स्थान पे या हो जाना, ये आपका शत्रुवत है, और जब कहा जाए कि उसके बगल आके बैठ जाना मित्रवत होता है। तो समझ गए होंगे आप लोग। वैसे सुपर टेट का ये पेपर है, सुपर टेट में इतने गहराई से नहीं पूछेगा, लेकिन हाँ ये है कि ये पूछेगा कि आगम होता है शत्रुवत की मित्रवत, ये तो जरूर पूछेगा। अगला देखेंगे, टीजीटी में तो सिद्धि वगैरह पीजीटी में पूछ लेता है। तो पांच वाला देखेंगे भैया, ये बेहतरीन क्वेश्चन है आपका। सल प्रत्याहार के वर्ण कहलाते हैं, बताना। अंतस्थ, बी ऑप्शन ऊष्म, सी स्पर्श, डी ऑप्शन सभी। तो बताना अंतस्थ क्या कहलाता है, तो यण प्रत्याहार कहलाता है। सल प्रत्याहार में आपका ऊष्म आ जाएगा। अब अब की बार तो ये पूछा है कि वर्ण आते हैं तो ऊष्म कौन कौन से आते हैं, तो तीनों सा आता है, तीनों सा आता है, और क्या आता है भैया, हा आता है। तीनों सच, बड़ा सा, खटी सा, छोटा सा और हा। और देखेंगे अगला क्वेश्चन आप लोग, क्वेश्चन नंबर छः देखेंगे। वा का उच्चारण स्थान है, बताना। दंत है कि होष्ठ है कि दंत होष्ठ है कि नासिका है, तो बताएंगे छा का कौन सा हो जाएगा विकल्प। वकारस्य दंतोष्ठव, क्या हो जाएगा, वकारस्य दंत ओष्ठव। नासिका से यमंगणना नाम नासिका, ओष्ठ का तो क्या हो जाएगा, ओष्ठ का आप लोग बताएंगे इसमें क्या कहते हैं कमेंट बॉक्स में। अगला क्वेश्चन देखेंगे आप लोग भैया, क्वेश्चन नंबर सात, इंद्रकील पर्वत का वर्णन किस ग्रंथ में प्राप्त होता है? ए ऑप्शन कादम्बरी में, बी ऑप्शन मेघदूतम में, सी ऑप्शन शिशुपाल वध में और डी ऑप्शन आपका किरातार्जुनीयम में। तो सात का बताएंगे कौन सा हो जाएगा भैया, सात का आपका डी हो जाएगा, किरातार्जुनीयम में इंद्रकील पर्वत का वर्णन है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, विसर्ग का उच्चारण स्थान क्या होता है? तो हम लोग याद किए हैं अकुह, विसर्ज, विसर्ज, निया नाम। तो अब देखना भैया, ये आ का है, आ और बड़ा का उच्चारण स्थान क्या होता है, कंठ। कु मतलब का वर का उच्चारण स्थान होता है कंठ, हा का भी उच्चारण स्थान कंठ होता है। अब विसर्ज माने होता है विसर्ग का उच्चारण स्थान भी कंठ होता है, इसलिए यहाँ विकल्प आपका ए सही हो जाएगा। और तालु का इचु ऐसा नाम तालु, मूर्धा का ऋतु रसाणाम मूर्धा, हमारे साथ बोलिए आप लोग। दंत का क्या हो जाएगा बोलिए, ऋतु लसानाम दंतः।
अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर नौ, समया शब्द के योग में कौन सी विभक्ति होती है? द्वितीया होती है कि तृतीया होती है कि चतुर्थी होती है कि पंचमी होती है? तो नौ का आप लोग बताएंगे कौन सा हो जाएगा भैया, ए हो जाएगी। अभितः परितः समया निकषा हा प्रतियोगे अपि द्वितीया। समझ रहे हैं ना, जहाँ समय की बात आएगी, समय मतलब समीप, अभितः परितः समया निकषा, नोट कर लीजिए, अभितः परितः समया निकषा हा प्रतियोगे अपि द्वितीया। तो समझ गए होंगे। अब की बार समय पूछा, हो सकता है अगली बार निकषा पूछ ले, है कि नहीं। अगला देखेंगे भैया क्वेश्चन नंबर दस, दान देने में विभक्ति प्रयुक्त होती है, तो कौन सी, इसको सब जानते हैं, चतुर्थी विभक्ति, क्योंकि संप्रदान लिखा रहता है। क्या लिखा रहता है भैया? संप्रदान। इस सम का मतलब होता है भली प्रकार से जिसको दान दे दिया जाए उसमें कौन सी भक्ति लगती है, तो आपका चतुर्थी भक्ति लगती है। अगला क्वेश्चन देखेंगे आप लोग, ध्वन्यालोक के लेखक कौन है? ये प्रीवियस ईयर का जो पेपर सॉल्व कराए थे, मतलब इसके अगली वीडियो में जो पिछली वीडियो हो गई है, तो उसमें ये क्वेश्चन आया था कि ध्वन्यालोक के तो चारों ऑप्शन का विश्लेषण किए थे। अगर जो लोग कॉपी पेंसिल लेकर बैठ रहे हैं, कॉपी और पेन, तो वो सारी रचनाओं को इकट्ठा कर लेंगे और फिर इससे बनने वाला क्वेश्चन आपका एक भी गलत नहीं होने वाला। तो देखेंगे ध्वन्यालोक के कौन है, तो बताना कुंतक जी हैं, मम्मट जी हैं, कि जयदेव जी हैं, कि आनंद वर्धन है। तो ग्यारह का आप लोग बताएंगे कौन सा हो जाएगा भैया, तो ग्यारह का डी हो जाएगा, ध्वन्यालोक के आनंद वर्धन है। तो मम्मट का क्या है, नोट करते चलिए फिर से, काव्य प्रकाश हो जाएगा। जयदेव का क्या है, तो आपका क्या हो जाएगा, चंद्रालोक। अगला क्वेश्चन नंबर देखेंगे, क्वेश्चन नंबर बारह, आधार कितने प्रकार का होता है? पांच प्रकार का, सात प्रकार का, सी ऑप्शन तीन प्रकार का, डी ऑप्शन दो प्रकार का। तो बताएंगे बारह का कौन सा हो जाएगा भैया, आधार तीन प्रकार का होता है। कौन कौन सा? औपश्लेषिक, वैशेषिक और कौन सा एक आधार और आपका होता है, औपश्लेषिक, वैशेषिक और एक होता है वो बताएंगे, दिमाग में अभी याद नहीं आ रहा है। अगला देखेंगे क्वेश्चन तेरह का, ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन है ये। नैसधम विद्वसधम उक्ति किस कवि के विषय में है? तो श्री हर्ष के विषय में है। रचना कौन सी है? तो नैषध चरितम के लिए कहा गया है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर चौदह, विश्वस शब्द के योग में विभक्ति प्रयुक्त हुई है, बताना आप लोग, ये बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है। द्वितीया, सप्तमी, सी तृतीया, डी पंचमी। तो चौदह का आप लोग बताएंगे कौन सा हो जाएगा भैया, तो चौदह का आपका बी हो जाएगा, विश्व शब्द के योग में सप्तमी विभक्ति है। अगला देखेंगे क्वेश्चन नंबर पंद्रह, पंचगवम में समास है, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है ये।
आगे आप लोग शेयर भी करिएगा और सब्सक्राइब भी करिएगा ताकि मास्टर प्रकाश चैनल का परिवार बहुत बड़ा हो। और ये परिवार तभी बड़ा हो सकता है जब आप लोग सहयोग करेंगे इसको। तो आगे वीडियो भेजिए, शेयर करिए इसको। तो देखेंगे पंचगवम में समास है, तो अव्ययीभाव समास है कि कर्मधारय समास है कि तत्पुरुष समास है कि द्विगु समास है। तो पंद्रह का आप लोग बताएंगे कौन सा हो जाएगा। तो पंद्रह का आपका हो जाएगा डी, द्विगु समास है, क्योंकि जहाँ पहला पद संख्यावाची हो और दूसरा पद क्या हो, संज्ञा हो, वहाँ कौन सा होता है, द्विगु समास। अव्ययीभाव समास में क्या होता है भैया, तो अव्ययी भाव समास का पहला पद प्रधान हो या अव्यय हो और दूसरा पद संज्ञा हो, वहाँ क्या होता है, अव्ययीभाव समास। कर्मधारय में विशेष विशेषण होता है। समझ में आ रहा है ना। अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर सोलह, मातृदेवो भव पितृदेवो भव उक्ति का मूल स्रोत है बताना। ए तैत्तिरीयोपनिषद, बी कठोपनिषद, सी महाभारत और डी आपका रामायण। तो सोलह का बताएंगे भैया कौन सा सही हो जाएगा। तो सोलह का आपका ए हो जाएगा। ये मातृदेवो भव और पितृदेवो भव कहाँ से लिया गया है, तो तैत्तिरीय उपनिषद से लिया गया है। अगला क्वेश्चन नंबर देखेंगे सत्रह, कर्मवाच्य के कर्ता की कौन सी भक्ति होती है। बहुत बड़ी बढ़िया क्वेश्चन है ये। तो प्रथमा होती है। कर्मवाच्य के कर्ता की बताना है आप लोगों को। बी द्वितीया होती है कि सी तृतीया होती है कि डी आपका चतुर्थी होती है। तो सत्रह का आपका सी हो जाएगा। कर्मवाच्य के कर्ता की विभक्ति तृतीया होती है। भाववाच्य के कर्ता की भक्ति क्या होती है, वो भी तृतीया होती है आपका। अगला क्वेश्चन देखेंगे, ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। विद्या विहीन पशु सूक्ति किस ग्रंथ से है, नीति शतकम से है कि मेघदूतम से है कि रघुवंशम से है, डी ऑप्शन अभिज्ञान शकुंतलम से है। तो विद्या विहीना, जो विद्या से विहीन होते हैं वो पशु के समान होते हैं। ये पंक्ति आपका अट्ठारह का ए सही हो जाएगा, नीति शतक से लिया गया है। अब नीति शतक के रचयिता कौन है, तो नोट कर लीजिएगा, भर्तृहरि है। कौन है, भर्तृहरि हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर उन्नीस। कौन सा क्वेश्चन नंबर उन्नीस, उपमा के लिए कौन प्रसिद्ध है, तो बताना भैया, उपमा के लिए कालिदास प्रसिद्ध हैं। भारव किसके लिए हैं, तो भारव अर्थ गौरव के लिए प्रसिद्ध हैं। दंडी किसके लिए हैं, तो दंडी पद लालित्य के लिए है। बढ़िया पेन और कॉपी लेकर बैठेगा, ये सब जितना हम बोल रहे हैं उसको आप लोग नोट करते चलिएगा। माघ क्या है, तो माघ में तीनों गुण आते हैं। तीनों गुण मतलब क्या, उपमा, अर्थ गौरव और पदलालित्य, तीनों के लिए कौन प्रसिद्ध हैं, तो माघ जी प्रसिद्ध हैं। अगला देखेंगे क्वेश्चन नंबर बीस, उपमेय और उपमान से सादृश्य प्रदर्शित किया जाता है। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है ये, बताएंगे आप लोग आंसर। उपमा, बी अनुप्रास, सी रूपक, डी आपका यमक। तो बीस का कौन सा हो जाएगा बताएंगे फटाफट आप लोग। तो बीस का ए हो जाएगा, उपमा हो जाएगा। अगला देखना, सादृश्य की बात है, यही लिए यहाँ उपमा होगा।
देखेंगे मूल स्वर कितने होते हैं, क्वेश्चन नंबर इक्कीस, पाँच होते हैं कि सात होते हैं कि सी नौ होते हैं कि डी आपका ग्यारह होता है। तो बताएंगे इक्कीस का कौन सा क्वेश्चन सही हो जाएगा, कौन सा नंबर। तो इक्कीस का ए सही हो जाएगा, मूल स्वर पाँच होते हैं, कौन कौन से, क्योंकि अगली बार ये पूछ सकता है निम्नलिखित में से कौन सा मूल स्वर नहीं है। तो आ, ई, उ, री, तो आ, ई, उ, री और क्या होगा, री, ये आपके मूल स्वर हैं पांच, आ, ई, उ, री, री। नोट कर लीजिएगा आप लोग। अगला क्वेश्चन देखेंगे, और ये नौ क्या है, नौ नोट कर लीजिए कि नौ स्वर होते हैं आपके। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर बाईस, पंचरात्रम कृति है कालिदास की, विष्णु शर्मा की, भारव की कि भास की। तो पंचरात्रम बताएंगे किसकी है। तो बाईस का आपका बेहतरीन जवाब बाईस का डी हो जाएगा, भास की रचनाएं हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर तेईस, बधवा देश में संधि है। तो जहाँ या वा रा ला देखेंगे वहाँ कौन सी संधि लगा देंगे, यण। तो देखना ये बधु धन आदेश हो जाएगा, क्या हो जाएगा, बधु धन आदेश। तो क्या हो जाएगा, बधुआदेश, मतलब यण संधि सही है आपका। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर चौबीस है, न्यूनतम कहते हैं, ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। न्यूनतम कहते हैं दस हजार को, बी ऑप्शन एक लाख को, सी ऑप्शन दस लाख को, डी ऑप्शन एक करोड़ को। तो चौबीस का बताएंगे आपका कौन सा हो जाएगा भैया, तो चौबीस का आपका सी हो जाएगा, न्यूनतम दस लाख को कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर पच्चीस, यष्टुम में प्रयुक्त प्रकृति एवं प्रत्यय है बताना। यज धन तुमुन, बी यस धन तुमुन, सी यस धन तुमुन, डी यष्ट धन तुमुन। तो पच्चीस का कौन सा हो जाएगा भैया, ए हो जाएगा यज धन तुमुन। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर छब्बीस, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है ये भी, राजपुरुषा में समास है। तो राजपुरुषा में समास और तत्पुरुष सब जानते हैं, यही लिए तत्पुरुष के चार प्रकार लिख दिए गए कि ए ऑप्शन द्वितीय तत्पुरुष, बी ऑप्शन तृतीय तत्पुरुष, सी ऑप्शन पंचमी तत्पुरुष, डी ऑप्शन षष्ठी तत्पुरुष। तो छब्बीस का कौन सा हो जाएगा बताएंगे आप लोग, षष्ठी तत्पुरुष। षष्ठी तत्पुरुष में जो संबंध होता है वही आपका होता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, किस पुराण को विश्वकोश कहा जाता है? वायु पुराण को, विष्णु पुराण को, अग्नि पुराण को, या नारद पुराण को? तो सत्ताईस का आप लोग आंसर देंगे, सत्ताईस का सी हो जाएगा, अग्नि पुराण को विश्वकोश कहा जाता है। ये देखेंगे क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, लाजवाब क्वेश्चन, अनुष्टुप छंद में कितने वर्ण होते हैं बताना, छप्पन, बी चौवालीस, सी अड़तालीस, डी बत्तीस। तो अट्ठाईस का कौन सा हो जाएगा भैया, डी बत्तीस हो जाएगा। कौन सा, बत्तीस। अगला देखेंगे क्वेश्चन नंबर उनतीस, नदी शब्द का सप्तमी एक वचनांत रूप है बताना।
नद्याम होगा, नदीस होगा, नदी नाम होगा कि नद्या होगा? तो उनतीस का बताएंगे नद्याम हो जाएगा, ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा नद्याम। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर तीस, गोमायु पद का अर्थ है बताना। गोमायु का गाय होगा कि पर्वत होगा, सियार होगा, गाय का बछड़ा होगा? तो तीस का बताएंगे। और इस सेशन का लास्ट वाला क्वेश्चन है आपका, गोमायु माने सियार होता है। क्या होता है? सियार होता है। ये आपका तीस क्वेश्चन की प्रश्नोत्तरी की श्रृंखला थी। इसमें आप लोग कितना कर पाए कमेंट बॉक्स में ज़रूर करिएगा और वीडियो को शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा ताकि जितनी वीडियो पड़े आपको तुरंत पता चल जाए कि ये क्वेश्चन सॉल्व हुआ। और आपको जब तक आपका सुपर टेट नहीं हो जाता है तब तक आपको प्रश्नोत्तरी सॉल्व कराई जाएगी ताकि आप लोग बेहतरीन रिजल्ट लाएं अपना। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।